नमस्कार मार्केट संबाद में आपका स्वागत है यह उत्तर प्रदेश का विरांगना मारानी लची वाई इस्टेशन है जो जासी के नाम से जाना जाता है और सामने आप जो देख रहे हुए यह सेलिबिरेशन लॉंच खुल गया है यह आपको महानगर का एसास कराएगा ज जो देश विदेश में महानगरों में इस्टेशन बने हुए हैं और जो लॉंच बने हुए हैं उनकी तर्ज पर उनसे और अच्छा सेलिबिरेशन लॉंच बना हुगा है और आप देख रहे होंगे पर हम पूरा दिखाएंगे आपको इस्टेशन का नजारा है पीरागना प्लच्ची वाई स्टेशन का सामने आप देख रहे हैं मन करता है कि बस देखते रहो और नहारते रहो आप सोच रहे होंगे कि ये कहीं बड़े महानगर का नजारा है जी नहीं ये जहासी का नजारा है और अब काफी बदलता जा रहा है जहासी काफी डवलप होता जा रहा है जैसा कि आप देख रहे हैं अब हम आपको अंदर लेकर चलते हैं और पूरा नजारा दिखाते हैं जहासी स्मार्ट सिटी जो बन गई है और स्मार्ट होती जा रही है जब स्मार्ट सिटी है तो स्मार्ट हर चीज स्मार्ट होगी जहासी की और लगेगा कि हां लंदन पैरिस हॉंग कॉंग विदेश मे में हम रह रहे हैं काफी डवलप हो रहा है अब हम आपको चमचमाता पुप्सूरत नजारा दिखाते हैं सेलीविरेशन लॉंच का आप देखते हैं महानगरों में इस्टेशन पर जो आपको नजारा दिखता है जैसे सीट पर पूरा आराम फरमाते हुए बॉड़ी को रिलेक्स मिलता है और एक मसाज टाइप का हो जाता है बॉड़ी का और आदमी को सुकून मिलता है चब सुकून मिलता है तो हर चीज अच्छी लगती है दमाग काम करता है बॉड़ी काम करती है सर नमस्कार सर यह जो सोपे लगे हैं क्या बोलते हैं इसको क्या है इसकी खाज़ियत आप देख रहे हैं इस सोपा कंपट बैड बन गया है और बड़ा आराम दे है और खुबसूरत नजारा है जहासी का बदलती तस्वीर जहासी की आप मार्केट समबात पर देख सकते हैं बड़ा रिलेक्स मिलता है इन सोपों पर अब दीपवली कर समय आ रहा है तो लाइट दिखाना लाजमी है जैसा कि चमचमा रही है लाइट लगी है और घास वाली डिजान आप सामने देख रहे हैं जब हमारी जहासी स्मार्ट हो चुकी है तो क्यों न हमें स्मार्ट होते जाएं और खुपसूरत नजारा आपको देखने को मिलेगा घर बैटकर मार्केट समबात पर कि जहासी कितनी खुपसूरत होती जा रही है खुपसूरत सेलीबिरेशन लॉंच का खुपसूरत नजारा और खुपसूरत लोग सामने आपको दिखाई दे रहे हैं और अभी भी कुरोना काल का पालन किया जा रहा है मास्क मूमा है और बड़ा खुपसूरत नजारा है वस खुपसूरती देखते रहे हैं आपको देश विदेश का नजारा जासी में देखने को मिलेगा और लगेगा कि हाँ अब हमारी जासी इस्टेशन कुछ दिख रहा है लोगों की बहुत डेमाड थी कि हमारी जासी में ऐसा कोई रेश्टोरेंट भी नहीं है स्टेशन पर बैठने की सुबदाय नहीं है बेटिंग रूम नहीं है जो आराम दायक हो और लोगों को लगे कि हाँ हम बोड़ी हमारी रिलेक्स हो चुकी है अब हम सोचने की सक्ति ब यह नई टेक्नलोजी जासी में जो डबलफ हो रहा है आप जो देख रहे हैं मोबाल चार्ज करते हुए भाईया जी अच्छा साधन है क्योंकि मोबाल एक सरीर का अंग का हिस्सा है और चार्जिंग ना मिले तो तड़कता है सरीर और दिल भी कापने लगता है इसलिए सारी सुब्दाओं को देख कर यह सोपे बनाए गए हैं और इनमें चार्जिंग की विवस्ता की गई है आप सामने देख रहे होंगे वाई फाई आपको फिरी मिलेगा यहां पर जब आप बैठेंगे आराम करेंगे रेस्टोरेंड में मजा लेंगे चुस्की लेंगे चाय की कि हम कहीं स्वर्ग से स्वर्ग में तो नहीं आ गए हैं जी नहीं यह जासी का नजारा है अगर आप सोचने लगो कि कहीं विदेश की तस्वीर दिखा रहे हैं मौर्या जी नहीं मौर्या जी जासी का तस्वीर दिखा रहे हैं बस आप देखते रहें गर बैठकर जब हम आप खुशूरती देखते हैं तो दिल भाग भाग हो जाता है और जब दिल भाग भाग होता है तो हम स्वस्थ रहते हैं कभी हमारे अंदर रोग नहीं आता है जब हम खुश रहेंगे तो रोग दूर भागता है क्योंकि हम खुश रहेंगे तो टैंसर रहेगा नहीं ये बॉस रूम है सामने, खुब्सूरत नजारा बनाया है, क्लॉक रूम है, कापी अच्छा वी रागना लच्छी भाई जहासी में इस सुब्दा दी गई है, अब लगता है कि हाँ जहासी और स्मार्ट सिटी में बैठे हैं, जिचा नमस्कार, अग्रम बदाई दीपवली की मार्गेट संबात परवार की हुर से, और कैसा लग रहा है, कहां से हैं आप लोग, बदाई खाना कैसा लग रहा है, लाजवाब है, दन्नबाद सर, नमस्कार, अग्रम बदाई, कहां से हैं सर, और कैसा लग रहा है इसमें, लग रहा है कि हाँ, स्मार्ट सिटी में बैटे ह नासी में खाना बढ़िया है रेट भी ठीक है धन्नवाद कि यह जो आप देख रहे हैं सुब्दाय दी गई है बॉसरूम बें लेडिज के लिए सामने जो आप देख रहे हैं सामने जैंस के लिए और आपने देखा हो या ना देखा हो ए जैस विदेश का नजारा हमारी जहासी में देखने को मिलेगा बॉसरूम में आपने एसी ना देखा हो तो देख सकते हैं क्योंकि बॉसरूम में भी एसी लगा है क्योंकि जब गर्मी होती है तो कापी दिक्कत होती है लोगों को और ल जलता हुगा आपको बॉसरूम दिखाते हैं आज का स्मार्ट सिटी के जो बॉसरूम होते हैं कितना सुन्दा बॉसरूम है हर चीज की सुभदाएं बॉसरूम में आप देख रहे होंगे नाने के लिए गीजर लगाया गया है सद्री का सीजन है आने वाला है होने लगी है अलकी अलकी और जब आप बैठेंगे तो मनोरंजन का भी खायाल रखा गया है सामने LED लगी है बड़ी-बड़ी सी एसी लगे हैं सारी सुभदाओं से बस आप यह मत सोचना के कहीं बिदेश का नजारा दिखा रहे हैं बिदेश का नहीं है जी जहासी का नजारा है जब बीरायना लची भाई जहासी इस्टेशन पर यत्री आते हैं तो उनका दिल खुश हो जाता है कि यह बोही बदलती तस्वीर है जहासी की देखके उनका दिल भाग भाग हो जाता है और दोले दोले जहासी में अगर रुकने का मन भी नहीं होता है फिर भी अगर कभी जहासी आते हैं तो यहां जरूर सोचेंगे आने की मार्केट संबाद की रिपोर्ट जहासी